एनालिस्ट कॉल ट्रैकर, तकरीबन सभी ब्रोकरेज फर्मों ने एनटीपीसी पर दी खरीदारी की राय, लेकिन एक ब्रोकर ने क्यों कहा करें बिकवाली। एनटीपीसी के स्टॉक में पिछले एक साल के दौरान लगभग 50 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। स्टॉक में संभावित री रेटिंग की उम्मीद की जा रही है। मनी कंट्रोल के एनालिस्ट कॉल ट्रैकर के मुताबिक छियानवे प्रतिशत एनालिस्ट्स ने एनटीपीसी पर खरीदारी की सलाह दी है, लेकिन एक ब्रोकरेज फर्म ने इनपुट लागत और कोयले की उपलब्धता का हवाला देते हुए स्टॉक को बेचने की सलाह दी है। भारत की सबसे बड़ी बिजली उत्पादन कंपनी एनटीपीसी ने सभी मोर्चों पर अच्छा परफॉर्म किया है। पिछले एक साल के दौरान स्टॉक में लगभग 50 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। इसके साथ ही स्टॉक ने निवेशकों को पॉजिटिव रूप से आकर्षित किया है। अधिकांश एनालिस्ट्स एनटीपीसी स्टॉक पर उत्साहित हैं। इसका स्टेडी कैपेसिटी एडिशन और रिन्यूएबल एनर्जी के बढ़ते पोर्टफोलियो को देखते हुए स्टॉक में संभावित री रेटिंग की उम्मीद की जा रही है। एनालिस्ट के कॉल ट्रैकर के मुताबिक छियानवे प्रतिशत एनालिस्ट्स ने एनटीपीसी पर खरीदारी की सलाह दी है। हालांकि एक ब्रोकरेज फर्म ऐसी भी है जिसने इनपुट लागत और कोयले की उपलब्धता संबंधी चिंताओं का हवाला देते हुए स्टॉक को बेचने की सलाह दी है। एनटीपीसी का स्टॉक 4 अक्टूबर को दो सौ पैंतीस रुपये पर बंद हुआ, जो एक साल पहले एक सौ तिरसठ रुपये पर था। पिछले पाँच वर्षों में शेयर में तिहत्तर प्रतिशत की वृद्धि हुई है। वैसे आज एनएसई पर यह शेयर शून्य दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत या एक दशमलव तीन शून्य रुपये गिरकर बंद हुआ, लेकिन पिछले एक हफ्ते में इसमें एक दशमलव तीन पाँच प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली है। वहीं पिछले एक महीने में ये शेयर शून्य दशमलव तीन दो प्रतिशत से ज्यादा टूटा है। एक साल की बात करें तो इसमें पिछले एक साल में तैंतालीस दशमलव आठ छह प्रतिशत का उछाल नजर आया है। इस शेयर का बावन हफ्ते का उच्चतम स्तर दो सौ इक्यावन दशमलव पाँच शून्य रुपये रहा, जबकि बावन हफ्ते का न्यूनतम स्तर एक सौ साठ दशमलव तीन रुपये रहा है। अन्य ब्रोकरेज कंपनियों के विपरीत जियोजित फाइनेंशियल सर्विसेज ने एनटीपीसी को बेचने की सलाह दी है। इसकी सितंबर 2023 की रिपोर्ट के अनुसार एनटीपीसी की क्षमता वृद्धि बढ़ती बिजली की मांग को सपोर्ट करेगी, लेकिन कोयले की कीमत में अस्थिरता और ईंधन की अनिश्चित घरेलू उपलब्धता भविष्य में कंपनी के मुनाफे पर असर डाल सकती है। जियोजित फाइनेंशियल ने यह भी कहा कि स्टॉक का वैल्यूएशन भी महंगा लग रहा है। इन्होंने एनटीपीसी पर अपनी रेटिंग घटा दी है।
शेयर को लक्ष्य को आठ प्रतिशत की गिरावट के साथ दो सौ पंद्रह रुपये तय किया है। ज्यादातर ब्रोकरेजेज ने दी बुलिश रेटिंग। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज के एनालिस्ट्स ने एनटीपीसी पर खरीदारी की रेटिंग देते हुए कहा है कि मध्यम अवधि में इसका मुख्य बिजनेस बढ़ेगा, कंपनी दूसरों से बेहतर प्रदर्शन करेगी। उनकी रिपोर्ट के अनुसार एनटीपीसी एकमात्र कंपनी है जिसने पिछले पाँच वर्षों में अपनी कोल बेस्ड क्षमता को बढ़ाया है। इसके अतिरिक्त उन्होंने कहा कि एफ वाई चौबीस, एफ वाई छब्बीस में सोलह हजार मेगावाट की रिन्यूएबल कैपेसिटी एडिशन योजना कंपनी के ग्रीन पोर्टफोलियोज को बढ़ाएगी। इससे स्टॉक की रीरेटिंग को बढ़ावा मिलेगा। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने तीन सौ रुपये के शेयर लक्ष्य मूल्य के साथ स्टॉक पर खरीदारी की रेटिंग बनाए रखी है। आनंद राठी ने भी एनटीपीसी पर बुलिश नजरिया अपनाया है। उन्होंने बाय रेटिंग के साथ इसका टारगेट तीन सौ रुपये प्रति शेयर तय किया है। विदेशी ब्रोकरेज फर्म ने जेफरीज ने कहा कि एनटीपीसी का रिन्यूएबल एनर्जी पोर्टफोलियोज बढ़ेगा, इसकी वजह से स्टॉक रीरेट होगा। उन्होंने इस पर खरीदारी की रेटिंग के साथ इसका लक्ष्य दो सौ पचपन रुपये से बढ़ाकर तीन सौ रुपये तय किया है।